दोस्तों video पार्ट सिक्स देख रहे हैं, coordination compounds के IUPAC नेम कैसे लिखते हैं। आप इस video को पूरा देखिए, अन्य video की लिंक आपको दोस्तों नीचे मिल जाएगी, उन्हें जाकर देख लेना। यहाँ पे पहले समझो कि आपको coordination compound में कितने भाग मिलते हैं, कौन से भाग को क्या कहते हैं। तो दोस्तों मुख्य रूप से इसके दो भाग है, आपको स्पष्ट दिखाई दे रहा है, एक कोष्टक और कोष्टक के बाहर का भाग। बाहर के भाग को हम दोस्तों क्या कहते हैं, आपका आयनिक भाग कहते हैं, इसको कहते हैं आपका समन्वय मंडल, ठीक है। और यहाँ पे आपका जो पहले आता है यानी पहले पोजीशन पे आता उसको पॉजिटिव और बाद वाले को नेगेटिव लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए यह अनियन होता है, यहाँ पे पॉजिटिव में कौन सा आया है, आपका कोष्टक वाला आया है। तो यहाँ पे अपना नाम लिखते समय पहला ही पहला स्टेप करेंगे, पॉजिटिव वाले का नाम पहले लिखेंगे। तो देखिए कोष्टक का नाम कैसे लिखते हैं, तो कोष्टक में आपके दो भाग होते हैं, एक सेंट्रल मेटल और दूसरा आपका लिगेंड, यानी इलेक्ट्रॉन देने वाला और इलेक्ट्रॉन लेने वाला। लिगेंड क्या काम करते हैं, इलेक्ट्रॉन देने का काम करते हैं। यहाँ पे एन एच थ्री है तो एन एच थ्री का नाम क्या होता है दोस्तों, आपका एमीन होता है। और यहाँ पे इसकी संख्या कितनी है, सिक्स, तो सिक्स के लिए हम हेक्सा शब्द का यूज़ करेंगे। अब देखिए लिगेंड का नाम आपका पहले लिखा जाता है कोष्टक के नाम में, ठीक है, तो हेक्सा एमीन। उसके बाद आपका किसका नाम लिखा जाएगा, सेंट्रल मेटल का कौन है, सी ओ यानी कोबाल्ट। और इसके कोष्टक में ऑक्सीडेशन स्टेट लिखी जाएगी, यानी ऑक्सीकरण अवस्था लिखी जाएगी, ठीक है। तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट देखिए सबसे लास्ट में ज्ञात करेंगे। और उसके बाद इसका नाम देखिए हमने कंप्लीट लिख दिया है आपके पॉजिटिव भाग का, तो आपके नेगेटिव भाग का नाम लिखना है आपका सेकंड स्टेप। तो नेगेटिव में कौन है आपका, सी एल। सी एल को क्या कहते हैं दोस्तों, यहाँ पर आयनिक भाग में हम क्लोराइड कहते हैं, ठीक है। और जब ये आपका लिगेंड के रूप में आता है तो इसको हम क्लोरो कहते हैं। कब आएगा, जब कोष्टक के अंदर आएगा, ठीक है। और इसकी संख्या यहाँ पे आयनिक भाग की दिखाई नहीं जाएगी कि यह आपका कितना तीन है, यानी ट्राई क्लोराइड, ऐसा नहीं लिखेंगे। संख्या केवल किसकी दिखाएंगे, लिगेंड की ही दिखाएंगे। अब आपका आता है थर्ड स्टेप, यानी आपका यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना है। तो इसका देखिए मैंने x मान लिया, एमीन का ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो होता है और Cl का कितना माइनस वन, और टोटल चार्ज इस पर जीरो है तो इज इक्वल टू जीरो कर दिया, यानी x माइनस थ्री बराबर ज़ीरो, तो x बराबर कितना प्लस थ्री, तो इसका ऑक्सीडेशन स्टेट आपका थर्ड निकल कर आया है, ठीक है। यानी नाम आपका क्या बन गया दोस्तों, hexa amine cobalt third chloride, ठीक है।
चलिए दोस्तों हम अपना अगला एग्जाम्पल देखते हैं कि उसमें आपको क्या मिला है। इसमें दोस्तों आपको मिला है यहाँ पे देखिए आयन के रूप में मिला है C O C L N H three और फाइव, और इसका आपका ऊपर आयन है टू प्लस। तो देखिए यहाँ पे आपका यह कोष्टक, इसका ऊपर आवेश कितना है, प्लस है, यानी टू प्लस है, यानी प्लस का है, तो इसका मतलब क्या है, ये आपका पॉजिटिव भाग का पार्ट है, ठीक है। जब आपका ये पॉजिटिव में आएगा या किसमें आएगा, न्यूट्रल में आएगा, यानी उदासीन में आएगा, यानी इस पर जब कोई आवेश नहीं होगा, ऐसी कंडीशन में हम क्या करेंगे, आपका जो सेंट्रल मेटल है उसका नाम जैसा है वैसा लिखते हैं, ठीक है। और यदि ये नेगेटिव भाग में आ जाए, यानी सपोज करो यहाँ पे आपका क्या आ जाता, नेगेटिव चार्ज आ जाता, और या आपका जो आयनिक भाग है वो पहले आ जाता है और ये बाद में आता है, तो उस कंडीशन में सेंट्रल मेटल के नाम के आगे एट जोड़ा जाएगा। ऐसे एग्जाम्पल किए वहाँ पे आपको पता लग जाएगा। चलिए इसको एक बार समझते हैं। तो यहाँ पे देखिए लिगेंड कौन है आपका, एन एच थ्री है, जिसको हम क्या कहते हैं, आपका एमीन कहते हैं। देखिए अंग्रेजी में नाम लिखता हूँ, ठीक है। और सी एल है, इसको हम क्या कहते हैं दोस्तों, क्लोरो कहते हैं। तो यहाँ पे इनका ए बी सी डी के अनुसार हम सीक्वेंस में जमाते हुए नाम लिखेंगे। तो पहले किसका नाम लिखेंगे, यहाँ पे इसका नाम लिखेंगे। इसकी कितनी संख्या है, पाँच। पाँच के लिए पेंटा शब्द यूज़ करते हैं, तो पेंटा एमीन, उसके बाद आपका क्लोरो, और यहाँ पे कौन है सेंट्रल मेटल आपका सी ओ यानी कोबाल्ट। ओके, अब इसका कोष्टक में हमें क्या लिखना होता है, ऑक्सीडेशन स्टेट लिखना होता है। तो हमने यहाँ पे देखिए इसका ऑक्सीडेशन स्टेट एक्स मान लिया, सी एल का माइनस वन है, एन एस थ्री का देखिए जीरो होता है, फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो भी जीरो आ जाएगा। इस पर टोटल चार्ज कितना, ये आपका इज इक्वल टू में लिखा जाता है, यानी ये माइनस वन है, इसको दूसरी साइड ट्रांसफ़र करेंगे तो आपका प्लस वन हो जाएगा, कितना आ गया थ्री, यानी ऑक्सीडेशन स्टेट आपकी इसकी थर्ड बन गई है। और ये किस फॉर्म में है, देखिए आयन के फॉर्म में है, तो लास्ट में हम आयन शब्द जोड़ देते हैं। Penta amine chloro cobalt third ion, इसका आपका IUPAC नेम हो गया। देखिए दोस्तों थोड़ा सा बेसिक जानकारी देना चाहूँगा। जो आपकी आरबीएससी की बुक है वहाँ पे इस प्रकार से आपको कौन सा आपका डोनर एटम है, चार्ज क्या है, इसका नेम क्या है, और यहाँ पे लिगेंड, ये सब एकदम अच्छे से टेबल बना के दे रखा है। तो S O four two minus को क्या कहते हैं, सल्फेटो कहते हैं, इसका चार्ज कितना होता है, माइनस टू होता है। तो यहाँ पे ये इसीलिए मैंने बात किया क्योंकि यहाँ पे आपको एक नया चीज़ देखने को मिलेगा। आ, कौन आया, आ गया है यहाँ पे आपका एस ओ फोर आया है, तो इसीलिए मैंने आपको टेबल बताया, और ताकि आप इनको याद कर सकें, आपको नहीं तो कैसे पता लगेगा कि इनका क्या नाम है, तो वो आप अपने आर बी सी बुक में टेबल को जाके याद कर लें, और एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे तो दोस्तों याद अपने आप हो जाएंगे।
तो देखिए इसमें आपके पहले देखते हैं कि कौन सा भाग कहाँ आया है। ये पहला भाग है, ये आपका दूसरा भाग है। तो कोष्टक आया है तो कोष्टक में नाम लिखते हैं। इसको क्या कहते हैं दोस्तों, हम सल्फेटो कहते हैं, ठीक है। इसको क्या कहते हैं, एमीन कहते हैं, ठीक है, सल्फेटो और एमीन। और ये आपका कौन है, कोबाल्ट है। और ये किस में आया, देखो पहले पहले आ गया, यानी पॉजिटिव भाग है, ये आपका नेगेटिव भाग है, यानी आपका सेंट्रल मेटल का जो नाम है वही लिखा जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए ए बी सी डी के सीक्वेंस में हम जमाते हैं तो इसका पहला ए होता है, इसका पहला अक्षर आपका एस होता है, तो ए वाले को पहले लिखेंगे। कितनी संख्या है, चार, तो आपका टेट्रा एमीन सल, एक मिनट ऐसा नहीं लिखा जाएगा, ओके, सल्फेटो, ठीक है, टेट्रा एमीन सल्फेटो। और लास्ट में हम अपना क्या लिखेंगे, इस कोष्टक का नाम लिखते समय सेंट्रल मेटल का नाम लिखेंगे। कौन है आपका, कोबाल्ट है। इसके कोष्टक में इसका ऑक्सीडेशन स्टेट लिखना है, वो सबसे लास्ट में ज्ञात करेंगे। तो पहला स्टेप आपका कंप्लीट हो गया, पॉजिटिव का नाम लिखना। अब नेगेटिव का नाम लिखते हैं, एन ओ थ्री है। एन ओ थ्री को क्या कहते हैं दोस्तों, आप नाइट्रेट कहते हैं, नाइट्रेट, ठीक है। तो यहाँ पे टेट्राएमीन सल्फेटो कोबाल्ट नाइट्रेट, ये तो नाम हो गया, ऑक्सीडेशन स्टेट बाकी है। तो ये देखिए सेकंड स्टेप हो जाता है आपका नेगेटिव का नाम लिखना। थर्ड स्टेप ऑक्सीडेशन स्टेट। तो यहाँ पे देखिए कोबाल्ट के ऑक्सीडेशन स्टेट मैंने एक्स मान लिया, एस ओ फोर का चार्ज अभी मैंने आपको बताया कितना माइनस टू होता है, और इस एमीन का ज़ीरो होता है। और यहाँ पे एन एस थ्री का चार्ज आपका दोस्तों देखिए, सॉरी एन ओ थ्री का चार्ज आपका यहाँ पे एन एस थ्री देखिए एमीन का जीरो हो गया, एन ओ थ्री ये नाइट्रेट का क्या होता है माइनस वन होता है। टोटल चार्ज कितना है जीरो। तो यहाँ देखिए minus two minus one three आ जाएगा, इसको दूसरी साइड लेके जाएंगे, यानी एक्स बराबर कितना प्लस थ्री आ गया। तो इसका ऑक्सीडेशन स्टेट आपका क्या निकल गया, थर्ड ऑक्सीडेशन स्टेट निकल गया है। चलिए हम एक और अच्छा अच्छा ही एग्जाम्पल लेते हैं, इसके बाद आपको और ज़्यादा समझ आएगा। अन्य video को देखने के लिए दोस्तों नीचे दी गई डिस्क्रिप्शन में लिंक पर क्लिक कीजिए, वहाँ से सारे पार्ट आपको मिल जाएंगे, ठीक है। जितने भी इस पर मैं video बनाऊंगा इससे रिलेटेड video है सारों की दोस्तों मैं लिंक नीचे दे देता हूँ, जिससे कि आपको पढ़ने में आसानी रहती है। N O C O N O two three N H three और आपका ये थ्री टाइम, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपका ये केवल और केवल क्या मिला है, कोष्टक मिला है, यानी आपका उदासीन भाग मिला है। किस आ, कोष्टक किस भाग आ, किस फॉर्म में आ गया है, खुद एक कंपाउंड के रूप में आ गया, वो भी कैसा है, उदासीन। इस पर देखिए कोई चार्ज नहीं है, न्यूट्रल है, न्यूट्रल कंपाउंड के फॉर्म में आपका डायरेक्ट कोष्टक आ गया। तो हम क्या करेंगे, बिल्कुल सिंपल सा प्रोसेस करेंगे, अपने लिगेंड का नाम लिखेंगे। ये क्या है, एमीन। कितना एमीन है देखिए दोस्तों, तीन है, तो तीन के लिए हम किस शब्द का यूज़ करते हैं, ट्राई शब्द का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो आपका यहाँ पे ट्राई एमीन, उसके बाद देखिए N O two, N O two को हम क्या कहते हैं, नाइट्रो कहते हैं, तो यहाँ पे ट्राई नाइट्रो, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ए बी सी डी का मैंने ध्यान रखा है, इसका ए पहले आता है और एन देखिए आपका बाद आता है, तो इसको तो हमेशा ध्यान रखना है, इसको भूलना नहीं है। अब आपका यहाँ पे कौन है, कोबाल्ट है, इसका ऑक्सीडेशन स्टेट आपको कोष्टक में लिखना है। तो ऑक्सीडेशन स्टेट निकालते हैं, देखो इसको एक्स मान लिया। एन ओ टू का चार्ज कितना होता है दोस्तों आपका, यहाँ पे दिखाता हूँ, देखिए एन ओ टू का चार्ज, देखिए एन ओ टू का चार्ज आपका माइनस वन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे है जो टेबल की आप पूरी सहायता ले सकते हैं बिना झिझक के। तो तीन का आपका हो गया गुणा तीन, और एमीन का देखिए जीरो होता है तो डायरेक्ट जीरो लिख दो, और टोटल चार्ज इस पर कितना है आपका, जीरो है, यानी कोई भी चार्ज दिखाई नहीं दे रहा, मतलब neutral is equal to zero लिखना है। तो एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो, तो आ, इसका मतलब क्या हुआ, एक्स बराबर आपका प्लस थ्री आ गया, ठीक है। यानी इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट आपकी यहाँ पर थर्ड निकल कर आई है, ठीक है। तो ये दोस्तों आपका बहुत आसान नाम है, बहुत आसान एग्जाम्पल हमने किया, tri amine tri nitro cobalt third. एक और अच्छा ही अच्छा एग्जाम्पल लेते हैं, देखो ध्यान से। तो दोस्तों अब समय इजाज़त नहीं दे रहा है, दस मिनट से ज़्यादा का video हो गया है, यानी ये आपका पार्ट कंप्लीट होता है। अब हम चलेंगे आपके नेक्स्ट पार्ट सेवन में, अगले video में, जिसकी लिंक नीचे मिल जाएगी। आपने इस video को देखा उसके लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद, आभार। दोस्तों इस चैनल को सपोर्ट करना है, सब्सक्राइब करना है, video को शेयर करना है, लाइक करना है। Surendra khilery, धन्यवाद।